सिलेंडर का चारों बोल्ट को हमने फंसा दिया है। मैनीफोल्ड को टाइट करने के बाद हम सिलेंडर बोल्ट को फुल टाइट करेंगे। फ्लाईव्हील को घुमाकर आप इस तरह से चेक कर लीजिए, पिस्टन अप डाउन हो रहा है। सिलेंडर में हम इस तरह से ऑयल डाल देंगे ऊपर से ट्वेंटी डब्ल्यू फोर्टी का। पिस्टन रिंग हमारा और भी फ्री हो जाएगा। दोस्तों अगर आपने इससे पहले वाला वीडियो नहीं देखा है Part 1, तो इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया हूँ Part 1 Video का। लिंक पे क्लिक करके आप Part 1 Video देख सकते हैं। अगर आपने Part 1 Video नहीं देखा है तो पहले आप Part 1 Video देख लीजिए। Part 1 Video में मैंने आपको बताया है कि मशीन अगर आपका स्टार्ट नहीं हो रहा है तो क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है। मैनीफोल्ड ब्रैकेट को टाइट करने के लिए दो एलेंकी बोल्ट लगाना पड़ता है। जैसा कि अभी आपने देखा मैं एलेंकी बोल्ट को लगा दिया हूँ। मैनीफोल्ड ब्रैकेट में आप पहले दो एलेंकी बोल्ट को फुल टाइट कर लीजिए। इसके बाद आपको सिलेंडर का जो बोल्ट है उसे फुल टाइट करना है। Kisan Machine YouTube चैनल पर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। ऑल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं चार एलेंकी बोल्ट सिलेंडर में लगता है। चारों बोल्ट को आप फुल टाइट कर दीजिए। ये देखिए, ये है राउंड रिंग। राउंड रिंग को आप इस तरह से मैनीफोल्ड में लगा दीजिए। राउंड रिंग को आप अच्छे से इस तरह से लगा दीजिए। देखिए मैंने लगा दिया है। फ्यूल पाइप में हमने एलेंकी डाल दिया था। फ्यूल टैंक में अगर पेट्रोल है और पेट्रोल नहीं निकालना चाहते हैं आप तो पाइप में इस तरह से एलेंकी डाल सकते हैं।
ये देखिए,
ये जो कार्बोरेटर आप देख रहे हैं ये इसी मशीन का कार्बोरेटर है। कार्बोरेटर को सिर्फ मैंने पेट्रोल से वॉश किया है। एक्सेलेटर रड आपको यहाँ पर फिट करना है। देखिए ध्यान से मैं कहाँ पर एक्सेलेटर रड को फिट कर रहा हूँ कार्बोरेटर में। अब मैं एयर पाइप को लगाऊंगा। ये देखिए ऊपर में एक एयर पाइप है और ये छोटा सा रिंग है। इस रिंग को आप इस तरह से पाइप में डाल दीजिए। एयर पाइप को ऊपर की तरफ जो नोजल है कार्बोरेटर में आप उसमें लगाएं। सेकंड वाला जो पाइप देख रहे हैं ये फ्यूल पाइप है। इस फ्यूल पाइप को आप यहाँ पर इस तरह से लगा दीजिए। एयर फिल्टर एडेप्टर में दो एलेंकी बोल्ट लगाना है। ये देखिए ये दोनों बोल्ट जो है ये कार्बोरेटर का बोल्ट है। इस बोल्ट को जब आप टाइट करेंगे तो कार्बोरेटर आपका टाइट हो जाएगा। कार्बोरेटर का जो बोल्ट है उसे आप पहले फंसा लीजिए एलेंकी से। फोर एम एम का एलेंकी लेकर आप इस दोनों बोल्ट को पहले फंसा लीजिए। फ्यूल पाइप को आप साइड कर लीजिए, नहीं तो ये एडेप्टर में दब कर फट जाएगा पाइप। फ्यूल पाइप को साइड करने के बाद ही आप एडेप्टर में जो बोल्ट लगा हुआ है उसे फुल टाइट कीजिए। एक्सेलेटर को प्रेस करके हम हाथ से चेक कर लेंगे ये वर्क कर रहा है। ये देखिए काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है। चलिए कार्बोरेटर बोल्ट को थोड़ा थोड़ा और टाइट करते हैं। फुल टाइट नहीं करना है आपको। यहाँ पर एक रबड़ है, ये देखिए इस रबड़ को पहले आपको इस तरह से लगाना है। एयर फिल्टर एडेप्टर में रबड़ को आप इस तरह से लगा लीजिए। इसके बाद एलेंकी लेकर कार्बोरेटर का जो बोल्ट है उसे फुल टाइट कर दीजिए। अब मैं रिकॉइल स्टार्टर को फिट करूंगा। तो रिकॉइल स्टार्टर फिट करने से पहले ये देखिए ये है guide flow cover. Guide flow cover को आपको इस तरह से लगाना है। उसके बाद आपको स्टार्टर लगाना है।
रिकॉइल स्टार्टर को बैठाने के बाद आप इस तरह से खींचकर देख लीजिए, फ्लाई व्हील घूमना चाहिए। जब स्टार्टर अच्छे से बैठ जाए इसके बाद आपको चार एलेंकी बोल्ट लेना है। फोर एम एम का एलेंकी बोल्ट है ये, फोर एम एम का चार एलेंकी बोल्ट लेकर पहले आप फंसा लीजिए। चारों बोल्ट जब आपका फंस जाए उसके बाद आप एक दो बार और रस्सी को खींच कर देख लीजिए आपका स्टार्टर अच्छे से वर्क कर रहा है। स्टार्टर अच्छे से वर्क कर रहा है तभी आप बोल्ट को फुल टाइट कीजिए। दोस्तों अभी तक आपने Kisan Machine चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कीजिए। ऑल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। इस मशीन का जो स्पार्क प्लग है उसमें कार्बन लगा हुआ है तो आप कार्बन को क्लीन कर लीजिए और पेट्रोल से स्पार्क प्लग को वॉश कर लीजिए। स्पार्क प्लग का जो कार्बन है हमने क्लीन कर दिया है। स्पार्क प्लग को कार्बन क्लीन करने के बाद यहाँ पर आपको करंट चेक करना है। प्लग को प्लग कैप में लगाकर स्विच ऑन कर लीजिए। स्पार्क प्लग में करंट काफ़ी अच्छा आ रहा है। स्पार्क प्लग में करंट आ रहा है इसका ये मतलब नहीं है कि स्पार्क प्लग बिल्कुल सही है। कई बार ऐसा होता है स्पार्क प्लग में करंट आता है, बट जब हम मशीन को स्टार्ट करते हैं तो मशीन जो है वो रुक रुक कर चलता है। एक्सेलेटर लेने के बाद मशीन बंद हो जाता है। तो ऐसे में आप सबसे पहले एक नया स्पार्क प्लग को लगा कर देखें। स्पार्क प्लग को फुल टाइट करने के बाद स्पार्क प्लग का जो कैप है उसे आप अच्छे से टाइट करके लगाइए। स्पार्क प्लग का जो कैप है वो अगर ढीला रहेगा तो मशीन में Starting Problem आएगा। साइलेंसर का दोनों बोल्ट आप सिलेंडर असेंबली में इस तरह से फंसा लीजिए। साइलेंसर लगाते वक्त आप ध्यान दीजिए साइलेंसर का जो गास्केट है वो लगा हुआ होना चाहिए। ये देखिए साइलेंसर गास्केट लगा हुआ है। साइलेंसर गास्केट नहीं रहेगा या कटा हुआ रहेगा, फटा हुआ रहेगा और आप इसी तरह से लगा दीजिएगा तो आपका जो मशीन है वो बहुत ही ज़्यादा साउंड करेगा। इसलिए आप एक नया गास्केट लगाइए। ऊपर में आठ नंबर का नट है, इस आठ नंबर नट को पहले आप इस तरह से हाथों से फंसा लीजिए। ये देखिए दो एलेंकी बोल्ट है, स्मॉल एलेंकी बोल्ट को आप इस तरह से फंसा लीजिए। दोनों एलेंकी बोल्ट को आप फंसा लीजिए। ये फोर एम एम का एलेंकी बोल्ट है, फोर एम एम का एलेंकी लेकर आप दोनों बोल्ट को इस तरह से फंसा लीजिए। ऊपर में जो आठ नंबर का नट लगा हुआ है उसे आप टी रेंच से टाइट कर सकते हैं। हमारे पास आठ नंबर का टी रेंच है। आठ नंबर का टी रेंच लेकर मैं इस नट को पहले फुल टाइट करूंगा, उसके बाद एलेंकी बोल्ट को फुल टाइट करूंगा। दोस्तों यह वीडियो देखने के बाद अगर आप कुछ सीख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि जिनके भी मशीन में Starting Problem है वो Starting Problem सॉल्व हो जाए। फ्यूल टैंक का कैप मैं खोल रहा हूँ, इसमें फ्यूल डालूंगा। ये देखिए ये पेट्रोल है, इस पेट्रोल में हमने टूटी ऑयल डाल दिया है। टूटी ऑयल आपको डालना है एक लीटर पेट्रोल में 40 एम एल और हाफ लीटर पेट्रोल में 20 एम एल। दोस्तों टूटी ऑयल डालना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप टूटी ऑयल नहीं डालते हैं, ओनली पेट्रोल से मशीन को चलाते हैं तो आपके मशीन का रिंग, पिस्टन और सिलेंडर ये सभी डैमेज हो जाएगा।
जैसा कि अभी आपने देखा मशीन एक किक में स्टार्ट हो गया है। मशीन हमारा काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है। गाइड बार हमने लगा दिया है। अब आपको चैन लगाना है तो चैन लगाते वक्त आप ध्यान दीजिए, ये देखिए आगे साइड में धार होता है, ये धार जो है वो आगे की तरफ रहेगा। चलिए अब मैं आपको लगा कर दिखाऊंगा चैन। तो चैन को गाइड बार में किस तरह से लगाना है, कैसे टाइट करना है, कितना टाइट करना है, ये सब मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों हमारी YouTube channel best Kisan machine में से एक है। कभी कभी हमारी वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, है क्योंकि मैं मशीन और वीडियो के कंटेंट पर कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना जरूरी है। चैन को आप गाइड वार में अच्छे से लगा लें। ये देखिए आगे की तरफ भी चैन लग गया है गाइड वार में। गाइड वायर में चैन लगाने के बाद आपको क्लच ड्रम हाथों से घुमाकर इस तरह से चेक करना है। ये देखिए काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है। चैन जो है वो गाइड वायर में अच्छे से बैठ गया है। ये देखिए ये है ब्रेक वैन। ब्रेक वैन को आप इस तरह से कीजिएगा तो ये देखिए चैन जो है लॉक हो जाता है, क्लच ड्रम लॉक हो जाएगा। और अगर आप इसे ओपन करना चाहते हैं तो ये देखिए इस तरह से ओपन कर सकते हैं। इस तरह से ये ओपन रहेगा तो जब आप मशीन को स्टार्ट करके चलाएंगे तो आपका चैन घूमने लगेगा। ये देखिए इसका जो साइज है वो बड़ा हो गया, तो ये जो है ये क्लच ड्रम में अब नहीं सटेगा। ये देखिए ब्रेक वैन में चैन एडजस्टर लगा हुआ है। ये जो एडजस्टर आप देख रहे हैं वो आपको यहाँ पर लगाना है, अंदर में डालना है चैन एडजस्टर को। जब चैन एडजस्टर आपका सही से बैठ जाएगा तभी आपका जो ब्रेक वैन है वो अच्छे से बैठेगा। ब्रेक वैन आपका सही से बैठ गया है तभी आप नट को फंसाएं। 12 नंबर का ये नट है। 12 नंबर का गोटी और हैंडल लेकर पहले हम इस दोनों नट को हल्का हल्का टाइट करके फंसाएंगे। स्क्रू ड्राइवर की मदद से चैन एडजस्टर को हम एडजस्ट करेंगे। ये देखिए चैन जो है वो अभी ढीला है, जैसा कि आप देख सकते हैं चैन बहुत ही ज़्यादा ढीला है अभी। तो चैन को हम इस तरह से टाइट करेंगे स्क्रू ड्राइवर लेकर। एडजस्टर स्क्रू को हम टाइट करेंगे तो जो चैन है वो टाइट हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं चैन आपको बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना है। चैन को आप हल्का सा टाइट कीजिए। टाइट करने के बाद आप स्क्रू ड्राइवर से इस तरह से चेक कर लीजिए, चैन जो है वो बार पे इस तरह से रनिंग करना चाहिए। चैन अगर आपको अभी भी ढीला लग रहा है तो चैन को आप और थोड़ा टाइट कर दीजिए। जब आपको लगे आपका चैन सही से टाइट हो गया है और चैन जो है वो ब्लेड पे अच्छे से वर्क कर रहा है, चैन गाइड बार पे अच्छे से चल रहा है, तभी आप नट को टाइट करें। चलिए फिर से एक बार हम चेक कर लेते हैं स्क्रू ड्राइवर लेकर। ये देखिए चैन को आप इस तरह से देख लीजिए घुमाकर, चैन जो है वो बार में इस तरह से रनिंग करना चाहिए। चैन इस तरह से अगर रनिंग कर रहा है तो आपका जो चैन है वो अच्छे से बैठ गया है बार में। ऊपर की तरफ स्विच ऑन कर दिया है हमने। अब हम मशीन स्टार्ट करके देखेंगे।
अभी जैसा कि आपने देखा हमारा मशीन जो है वो काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है। ऑन ऑफ स्विच में इस तरह से एक छोटा रबड़ लेना है। छोटा रबड़ लेकर ऑन ऑफ स्विच में आप इस तरह से लगा लीजिए। एक और आपको रबड़ मिलेगा, ये देखिए इस रबड़ को आपको यहाँ पर लगाना है। इसके ऊपर में चौक लीवर लगेगा। इस रबड़ को पहले आप इस तरह से आराम से लगा लीजिए। इसको लगाने के बाद आपको चौक लीवर को लगाना है। ये देखिए ये चौक लीवर है। चौक लीवर को आप कार्बोरेटर में इस तरह से फंसा लीजिए। चलिए मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये देखिए चौक लीवर को आपको इस तरह से लगाना है। आप देख पा रहे हैं चौक लीवर कहाँ पर लगा हुआ है। इसी तरह से आपको चौक लीवर को लगाना है। दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं कि सिलेंडर कवर जो है वो इस तरह से नहीं लगता है। उसके लिए हमें स्पार्क प्लग को खोलना पड़ेगा। प्लग कैप को आप आराम से निकालिए। आराम से निकालने के बाद यहाँ पर आपको प्लग रेंच लेना है। प्लग रेंच लेकर आप इस तरह से स्पार्क प्लग को खोलकर बाहर निकाल लीजिए। कार्बोरेटर का जो स्क्रू है उसमें एक रबड़ लगता है। ये देखिए ये रबड़ को आप इस तरह से लगा लीजिए। अब आपको टॉप कवर को लेकर लगाना है। ये देखिए ये टॉप कवर को आप इस तरह से लगाइए। जैसा कि आप जानते हैं टॉप कवर में पाँच एलेंकी बोल्ट लगता है फोर एम एम का। पांचों बोल्ट को पहले आप फंसा लीजिए टॉप कवर में, इसके बाद आपको फुल टाइट करना है। दोस्तों आप किस शहर से हमारा वीडियो देख रहे हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। मैं कौन सा मशीन का रिपेयरिंग वीडियो बनाऊं। जिस वीडियो पे ज़्यादा लाइक और कमेंट करेंगे उसी मशीन का मैं रिपेयरिंग वीडियो बनाऊंगा। और क्या मैं आपसे पार्टनरशिप कर सकता हूं? हर बार आपको रिक्वेस्ट करता हूं वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए, क्योंकि वीडियो बनाने में बड़ा समय लगता है आपके लिए। ये वीडियो शेयर कीजिए उन लोगों को जिनके पास ये मशीन है, जिनके आसपास टेक्नीशियन नहीं है। देखिए जरा आसपास ना। और Kisan machine YouTube channel subscribe करवाइए उन सभी से जिनको इस वीडियो से फायदा हो सकता है। स्पार्क प्लग को फिर से लगाएंगे और मशीन को स्टार्ट करेंगे। तो स्पार्क प्लग को पहले आप हाथों से फंसा लीजिए, इसके बाद प्लग रेंच लेकर इसे फुल टाइट कीजिए। प्लग कैप को आप अच्छे से लगाइए टाइट करके। अगर ये ढीला रहेगा तो मशीन में Starting Problem आएगा, इसलिए आप प्लग कैप को टाइट करके लगाइए। यह एयर फिल्टर है, एयर फिल्टर को मैं लगा रहा हूँ। एयर फिल्टर मैंने पेट्रोल से क्लीन कर लिया है। एयर फिल्टर को आप क्लीन करके लगाएं पेट्रोल से। चलिए एक बार मैं आपको फिर से मशीन स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। तो ये देखिए स्विच ऑन कर।